भारतिय फिल्म इंडिस्ट्री की सालाना आधार पर 11.5% की वृद्धी होने की उम्मीद है बताया जा रहा है कि साल 2020 तक फिल्म इंडिस्ट्री की सकल प्राप्ती 23.000 करोड रुपे हो जाएगी फिलाल के आंकणों की बात करें इस समय ये कमाई 13.800 करोड है पिछले दू सालों में 10% का चढ़ाव देखा गया है फिल्म इंडिस्ट्री में मेकर्स को एक फिल्म बनाने के लिए कई चुनाउतियों का सामना करना पड़ता है रिपोर्ट में बताया गया है कि लगभग 70 अनुमोधन और लाइसेंस एक फिल्म निर्माता भारत में फिल्म की शूटिंग के लिए 30 से ज्यादा अधिकारियों से लेना पड़ता है बताया जा रहा है कि पिछले 4 सालों में लाइसेंस के कारण के भारत की कई बड़े बजट की फिल्मों से हाथ भोया है इस रिपोर्ट में कहा गया है कि लाइसेंस लेने की लंबी प्रक्रिया के कारण फिल्म इंडिस्ट्री पर काफी प्रभाव पड़ा है अगर इस प्रक्रिया को हलका नहीं किया गया तो फिल्म इंडिस्ट्री की तरक्की की ज्यादा रफ्तार से नहीं हो पाएगी आपको बता दें कि भारत ये फिल्म इंडिस्ट्री दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म इंडिस्ट्री है भारत में विश से अधिक भाशाओं में हर साल 1500-2000-2000 फिल्में प्रड्यूस होती है